Hello hello friends, good morning, welcome back to another video. कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, अपने स्टडी को मज़े में कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के दिन की जो शुरुआत हुई है वो मेरे सुबह साढ़े पाँच बजे से हुई है। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं, हम जो इंसान लोग हैं उनको उठने में देर हो सकती है, सुबह सुबह मॉर्निंग में आलस से आ सकता है, लेकिन हमारे आसपास के जो पशु पक्षी हैं उनको बिल्कुल भी देर नहीं हो सकती है और उनको बिल्कुल भी आलस से नहीं आता है। जैसे ही सुबह के पाँच बजते हैं उनकी मॉर्निंग हो जाती है और हमारे आसपास के जो भी पक्षी हैं वो चहचहाने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं नीचे उतर कर के आई और उसके बाद मैंने सबसे पहले ब्रश वगैरह किया और then उसके बाद जो फर्स्ट काम रहता है अर्ली मॉर्निंग का, सुबह पानी पीना। तो मैं यहाँ पानी लेकर के आई हूँ और पानी को हमेशा ज़्यादातर बैठ कर के ही पीना चाहिए, खड़े होकर के पानी को नहीं पीना चाहिए, हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता है। तो यहाँ मैं अंदर बेड पर ही ले आई थी, यहाँ बैठ के आ, आसानी से मैंने आराम से पानी पिया। उसके बाद मैं बैठी हूँ अपने स्टडी को कंटिन्यू करने के लिए। तो सबसे पहले तो हम टू do list बना लेते हैं कि आज के क्या-क्या टारगेट है, हमें कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं और सब कुछ मैं लिख लूँगी अपने टू do list में। Then उसके बाद अपनी क्लास को स्टार्ट करूँगी। तो फ्रेंड्स, क्लास को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि फ्रेंड्स आप लोग जब वीडियो को लाइक करते हैं तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलता है, थोड़ा सा मुझे अंदर से अच्छा लगता है। तो अगर जब आप लोग वीडियो को लाइक करेंगे तो मैं और अच्छे से आप लोगों के साथ अपना रूटीन शेयर कर पाऊँगी। I hope so अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो फ्रेंड्स, मॉर्निंग का समय था और यहाँ पर मैं हिंदी की क्लास ले रही थी। और फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है कि हिंदी मेरा थ्योरेटिकल ज़्यादातर मैंने जो भी व्याकरण है वो मैंने पढ़ लिया है और अब ज़्यादातर मैं हिंदी का जो लगाती हूँ वो प्रैक्टिस सेट लगाती हूँ, जो यूट्यूब पर हमारे जो सर लोग हैं वो प्रैक्टिस सेट कराते रहते हैं, वहीं से मैं वन लाइनर जो मुझे न्यू सा लगता है कि हाँ ये मुझे नोट डाउन करना चाहिए तो मैं उसे नोट डाउन कर लेती हूँ। तो वन लाइनर अपने नोट्स बनाती जा रही हूँ। और फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बता दूँ, जैसे कि रचना वगैरह हुई तो उनको मैंने अभी पढ़ा नहीं है, क्योंकि वो मैं तभी पढ़ूँगी जब वो कोई एग्ज़ाम वगैरह पास में होगा तब, क्योंकि रचना वगैरह में क्या होता है एक टफ पोर्शन हो जाता है और उनको जब मैं याद करती हूँ तो कुछ समय बाद मैं उनको ज़्यादातर भूल जाती हूँ। तो मेरे साथ ऐसा कुछ कुछ हो जाता है, कन्फ्यूजन हो जाता है, मतलब एक दूसरे में मिक्स हो जाती हैं इस तरीके से। तो जब कोई एग्ज़ाम होगा उसी समय पे वो चीज़ें मैं याद करूँगी। हाँ, रस, छंद, अलंकार जो ये सारे पोर्शन हैं इनको मैंने पढ़ लिया है, इनको तो मैंने कवरअप कर लिया है। और फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं आप लोगों से कुछ कमेंट पर बात कर लेती हूँ। तो एक सिस्टर का कमेंट आया था मेरे पास कि वो मेरे से पूछ रही थी कि अभी सुपर टेट के लिए स्टडी करना ज़्यादा बेस्ट है या फिर T R E four point zero के लिए। तो मैं भी आप लोगों को बता दूँ कि देखिए सिस्टर, T R E four point zero जो है वो तो कंफर्म है कि होना ही होना है, लेकिन हमारे यहाँ का जो super TET है उसका अभी कोई भी कंफर्मेशन नहीं है कि कब तक होगा। जी हाँ, लेकिन कैलेंडर जब जारी हो जाएगा, कैलेंडर के बाद आपको कंफर्म हो जाएगा। लेकिन यह है कि super TET से पहले आपको यूपी टेट देखने को मिलेगा। तो अभी अच्छा होगा कि अगर आप T R E four point zero अगर देना चाहती हैं, अगर बिहार में आप दे सकती हैं एग्ज़ाम, अगर वहाँ आप मतलब कि सेटल हो सकती हैं, तो आप हंड्रेड परसेंट आप T R E four point zero के लिए आप प्रिपरेशन करें, क्योंकि उसी के साथ कहीं ना कहीं आपकी super TET की भी प्रिपरेशन होगी। और जैसे ही आपके सामने कैलेंडर आए या फिर यूपी टेट का नोटिफिकेशन आए, उसके बाद आप super TET के अपना पूरा हंड्रेड परसेंट दे सकती हैं। I hope so आप मेरी बात को समझ पाई होंगी। और फ्रेंड्स इसी के साथ अब चलते हैं अपने ब्लॉग की तरफ। तो फ्रेंड्स अपना दो घंटे का पूरा स्टडी का स्लॉट मैंने अपना कंप्लीट किया था मॉर्निंग में। Then उसके बाद आठ सवा आठ बजे मैं उठ जाती हूँ अपनी स्टडी से, थोड़ा ब्रेक लेती हूँ। और साथ ही साथ में जो लोग मेरे पुराने हैं व्यूवर हैं और जो लोग मुझे पहले से देखते आ रहे हैं मेरे फ्रेंड्स लोग, उन लोगों को पता होगा कि थोड़ा मॉर्निंग का जो टाइम होता है उसमें मैं थोड़े बाउंडेड होती हूँ, बाउंडेशन होती है मेरे ऊपर कि मुझे मॉर्निंग में ही लंच वगैरह प्रिपेयर करना होता है, क्योंकि भाई जिन लोगों को ऑफिस वगैरह या फिर अपने कार्यस्थल पर जिस जिसको जाना है उसको तो जाना ही, वो हमारे हिसाब से टाइम को अपना इधर उधर नहीं कर सकते ना। फिर मैं सोचती हूँ कि ब्रेक लिया है और घर पर ही है तो चलो जल्दी से अपना जो क्लीनिंग वगैरह का, डस्टिंग वगैरह का काम है उन्हें भी ख़त्म कर दो। तो फ्रेंड्स झाड़ू पोंछा जो भी डस्टिंग क्लीनिंग का काम था वो किया। साथ ही साथ में मेरे कपड़े भी थे दो दिन के, तो उन्हें भी मैंने जल्दी से भिगो दिया, उन्हें भी वॉश करके आई और नहा भी ली। तो फ्रेंड्स ये सारे काम में मुझे लगभग दो से ढाई घंटा लग गया था। साढ़े दस बजे तक मैं नहा करके आ गई थी। उसके बाद मैंने लंच वगैरह किया, खाना वगैरह खाया और अभी टाइम हो रहा है ग्यारह बजे का, और ग्यारह बजे से मैं अपनी स्टडी का सेकंड स्लॉट दोबारा से कंटिन्यू कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स सेकंड स्लॉट को स्टार्ट करने से पहले एक सिस्टर का कमेंट और ले लेती हूँ। यूनिक सिद्धार्थ करके उनकी आईडी है और वो मुझे बहुत पहले से सिस्टर देख रही हैं, रेगुलर मुझे देखती हैं। तो सबसे पहले तो मैं उनका thank you बोलना चाहूँगी। Thank you sister कि आप मुझे रेगुलर देखती हैं। और अब मैं आपके कमेंट पर भी बात कर लेती हूँ कि आपने मेरे से पूछा हुआ है कि मैं बिहार वाला T R E four point zero डालूँगी या नहीं। तो मैं आपको बता दूँ कि मेरा अभी कंफर्म नहीं है, क्योंकि मतलब हर किसी की फैमिली अलाउ नहीं करती है और खुद में खुद भी थोड़ा सा होता है ना कि बिहार के लिए थोड़ा सोचना पड़ता है, तो बस ये बात है। तो अभी मेरा कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये है कि मैं अभी अपनी स्टडी को तो कंटिन्यू कर रही हूँ, क्योंकि जीएस, हिंदी, इंग्लिश जो मेनली सब्जेक्ट रहते हैं उनको मैं कंटिन्यूसली पढ़ रही हूँ। अगर उस समय पर देखो अपने परिवार में बात करके देखूँगी, अगर थोड़ा सा ठीक ठाक लगा तो डालूँगी, नहीं तो मैं अभी मेरा कंफर्मेशन नहीं है। और साथ ही साथ में आप भी मेरे से पूछी थी कि आप भी कंफ्यूज हैं, आप डालें या नहीं डालें, क्योंकि आपके पास एक बेबी भी है। तो मैं वही जो सेम चीज़ मेरे ऊपर है वही चीज़ मैं आपके ऊपर बोलूँगी, क्योंकि देखो एक मेल है वो तो कहीं भी कुछ भी कर सकते हैं, अपना सेटल हो सकते हैं, लेकिन जो फीमेल होती हैं उनको बहुत सारी चीज़ें अपनी देखनी होती हैं।
क्योंकि मतलब फैमिली भी होती है, सबको ही होता है। तो मैं यही चीज़ बोलूँगी, आप मैरिड हैं तो आप अपने एक बार हस्बैंड से बात करके देखिएगा और उनसे आप विचार विचार विमर्श करिएगा। अगर वो बोलते हैं, अगर आपको बिहार के लिए अलाउ करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट आप वहाँ का फॉर्म डालिए और अपना तैयारी भी करिएगा। अगर वो कुछ आपके सामने कुछ ओपिनियन अपना रख रहे हैं तो उस चीज़ के आप अपने अंडरस्टैंडिंग देखते हुए आप डिसीजन ले सकते हैं, क्योंकि आप मैरिड हैं तो उसके हिसाब से मैं कुछ नहीं बोल सकती हूँ इस चीज़ के लिए। आप अपने फैमिली में एक बार बात करके देखिएगा, वो आपको ज़्यादा अच्छे से डिसीजन बता पाएंगे। बस मैं तो यही बोलूँगी, अगर आपकी फैमिली अलाउ करती है तो आप हंड्रेड परसेंट आप अपनी तैयारी करिएगा बिहार की। इसी के साथ फ्रेंड्स अब आते हैं अपने ब्लॉग की तरफ। तो फ्रेंड्स अभी मेरा तीन घंटे का स्लॉट मैंने कंप्लीट किया था, क्योंकि मैथ भी मैंने पढ़ा था और मैथ से पहले मैंने अपने साइंस के जो नोट्स हैं उनको मैंने रिवीजन किया था। तो इस तरीके से मुझे तीन घंटे हो गए थे और अभी टाइम हो रहा था लगभग दो बजे का। उस समय पे मैंने ब्रेक लिया था और एक घंटे के ब्रेक के बाद मुझे मेरा मन बहुत ज़्यादा हो रहा था अपना हेयर कट कराने का। अ, वैसे मैं पार्लर पे कराती हूँ, लेकिन पार्लर का वो बोलते हैं ना, खुद से सेटिस्फाइड नहीं हो पाती हूँ, क्योंकि वो बाल बहुत ज़्यादा छोटे कर देते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं हेयर कट खुद से ही करूँगी। तो लेज़र करना था मुझे और मैंने खुद से ही हेयर कट किया है। और मेरे ऐसी काफ़ी सारी लड़कियां होंगी जो कि पार्लर से सेटिस्फाइड नहीं होती होंगी, वो घर पे ही तीन पाँच करती होंगी मेरी तरह से। बट कोई बात नहीं है, अपने आप से भी करो, बस अच्छा हेयर कट आना चाहिए, बस लुक अच्छा होना चाहिए। तो बाकी में यकीन मानिए बहुत अच्छा हेयर कट हुआ था, मतलब मैं खुद से अपने बालों से अपने सेटिस्फाइड थी कि हाँ अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं मैंने हेयर कट ले लिया है, थोड़ा थोड़ा सा इसमें तीन पाँच और करने वाली हूँ। और फ्रेंड्स इसी के साथ मैं एक बार दोबारा से आप लोगों को याद दिला दूँ कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और फ्रेंड्स इसी के साथ मुझे एक कमेंट और याद आ गया, एक सिस्टर का कमेंट था, शायद वो मेरे से न्यू जुड़ी हुई है इस वजह से उनको नहीं पता है, अदरवाइज़ मेरे जो पुराने फ्रेंड्स हैं उनको तो सबको पता होगा, क्योंकि मैंने काफ़ी बार बता चुकी हूँ अपनी वीडियो में। तो उन सिस्टर का कमेंट था कि आप कौन से बैच की हैं, तो मैं आपको बता दूं कि मैं मैंने डी एल एड की थी, सेवनटीन में एडमिशन लिया था, नाइनटीन में कंप्लीट हो गई थी। क्योंकि मैं बोलती हूँ ना नाइनटीन में, तो लोगों को लगता है नाइनटीन में मैंने एडमिशन लिया, नहीं, सेवनटीन नाइनटीन वाला जो बैच था उसका उसकी मैं हूँ। और लास्ट वही टेट हुआ था, <laughs> उसके बाद तो कोई हुआ ही नहीं है। हमारा जब तक डी एल एड कंप्लीट हुआ है उसके बाद कोई भी super TET नहीं आया है, तब से छः साल बस पापड़ बेल रहे हैं, घर पे रोटियां बेल रहे हैं। और फ्रेंड्स आप लोगों ने जिन लोगों ने भी tgt pgt का फॉर्म अप्लाई किया था तो उन लोगों को मैं बता दूं कि उसकी डेट आ गई है, बीस और इक्कीस सितंबर को tgt pgt का एग्ज़ाम होगा। तो फ्रेंड जिन लोगों का भी फॉर्म फिलअप है वो लोग अपनी कमर कस लीजिए और अपनी स्टडी में लग जाइएगा। और इससे एक चीज़ और मिलती है आप लोगों को सीख कि कहीं ऐसा ना हो कि सडनली इसी तरीके से super TET भी आपके सामने आ जाए और मात्र आपको एक महीने का ही टाइम मिले, तो अपना लग जाइएगा पढ़ाई में।